नागपुर से आ रही है बड़ी खबर। नागपुर जिले के अधिकांश होटल रेस्टोरेंट की आड़ में हुक्का बार चलाया जा रहा है। ये सभी होटल नागपुर के लोगों के हैं। नागपुर के इन रईस लोगों ने नागपुर के बाहर ग्रामीण इलाकों में अब होटल रेस्टोरेंट की आड़ में हुक्का पार्लर चलाना शुरू कर दिया है।
इसका खास असर युवक वर्ग पर पड़ रहा है। छिपकर हुक्का का आनंद लेने वाले युवक इन रेस्टोरेंट होटल में जाकर खुलेआम हुक्का पी रहे हैं। आपको बता दें कि इनमें अधिकांश होटलों को बार की अनुमति भी नहीं है, फिर भी वहां धड़ल्ले से शराब का सेवन किया जा रहा है। सामने रोड पर दो होटल की आड़ में हुक्का बार चल रहे हैं, ऐसी बात सामने आ रही है। एक व्यक्ति ने इस होटल में प्रवेश कर वहां चल रहे हुक्का बार का वीडियो बनाकर वायरल कर दिया, तो कुछ युवकों ने सोशल मीडिया में हुक्का पीते हुए खुद का वीडियो डाल दिया। इन होटल की आड़ में यहाँ खुलेआम अनुमति के बगैर शराब के साथ हुक्का का सेवन किया जा रहा है। नियमों को ताक में रखकर शराब का स्टॉक और अवैध रूप से हुक्का पार्लर किसके आशीर्वाद से इस होटल में चल रहा है, यह सवाल उठाया जा रहा है। अनुमति बगैर शराब का स्टॉक करना, अनुमति लाइसेंस बगैर शराब की बिक्री करना और अवैध रूप से हुक्का पार्लर चलाना कानूनी जुर्म है। नागपुर शहर के कुछ होटलों में पुलिस ने रेड कर हुक्का पार्लर का मामला सामने लाया था। अब शहरी लोग ग्रामीण इलाकों में हुक्का का सेवन करने आ रहे हैं। नागपुर जिले के कई रेस्टोरेंट में फिर हुक्का बार संचालित होने की सूचनाएं आने लगी हैं। हुक्का बार युवाओं के लिए हानिकारक है। वायरल वीडियो में आप देख सकते हैं कि जहां युवक हुक्का पी रहे हैं, उस होटल के लॉन को लगकर बिल्डिंग्स भी बनी है, जहां आम नागरिक, बूढ़े, बच्चे और महिलाएं भी रहती हैं। बच्चों के दिमाग पर इसका गलत असर पड़ता है। महाराष्ट्र सरकार ने राज्य भर में हुक्का पार्लरों पर तत्काल पाबंदी लागू कर दी है। गृह विभाग से जारी अधिसूचना के अनुसार सिगरेट और तंबाकू उत्पादन संबंधित अधिनियम 2003 में संशोधन के तहत कानून का उल्लंघन करने पर एक लाख रुपए जुर्माना और तीन साल तक की सजा का प्रावधान है। हुक्का पार्लर पर पाबंदी लगाने वाला महाराष्ट्र दूसरा राज्य है। पहला राज्य गुजरात है। विधानमंडल के नागपुर सत्र दिसंबर 2017 में भाजपा के विधायक मंगल प्रभात लोढ़ा ने हुक्का पार्लरों पर पाबंदी का संशोधित विधेयक प्रस्ताव सदन में रखा था। यह विधेयक विधानमंडल ने पारित किया। राष्ट्रपति की मंजूरी मिलने के बाद राज्य सरकार ने अधिसूचना जारी की। गृह विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि दिसंबर 2017 में कमला मिल के एक हुक्का पार्लर में हुए आग हादसे में 14 लोगों की जान चली गई थी। इसके बाद तत्कालीन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने पूर्ण पाबंदी लगाने का फैसला लिया। लोग होटल का लाइसेंस लेकर चोरी छिपे हुक्का परोस रहे हैं, जहां युवा वर्ग नशे की लत में फंसकर असामाजिक गतिविधि को अंजाम देते हैं। होटल के आड़ में हुक्का पार्लर चला रहे मालिकों पर कार्रवाई का प्रावधान है, लेकिन मालिकों को छोड़ वहां काम करने वाले नौकरों को ही आरोपी बनाने के मामले सामने आ रहे हैं।
नागपुर ग्रामीण इलाके में हुक्के का चलन काफी बढ़ गया है। स्वास्थ्य विभाग हो या पुलिस विभाग या फिर उत्पादन शुल्क विभाग, इन लोगों ने होटल की आड़ में चल रहे अवैध हुक्का बार को बंद कराने की मुहिम छेड़ना चाहिए। INBCN के लिए अरुण महाजन की स्पेशल रिपोर्ट।
Studio.